अगर आपको देनी है खुद को एक ट्रीट और कराना है खुद को बहुत ही स्पेशल फील तो बनाओ ये Viral Korean Maggi और साथ ही में बनाओ ये वायरल वाली कॉफ़ी। पहले हम बनाएँगे ये मैगी तो इसके लिए हमें चाहिए होगा बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ लहसुन, साथ में हम डाल देंगे बोल में ही maggi masala, नमक, मिर्च और हल्दी पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे cumin seeds, साथ ही में डाल देंगे imli chutney और tomato ketchup. अब इसमें हम पूरा गर्म किया हुआ तेल डालेंगे। तो लीजिए यहाँ पे मैंने इसके ऊपर डाल दिया पूरा गर्म सरसों का तेल। अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। फिर हम इसके बाद डालेंगे इसके ऊपर मैगी। तो जो मैगी है उसे मैंने एक साइड पे बॉयल कर लिया था और फिर बाद में इसमें डाल दिया था। तो इस प्रोसेस में हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमें लहसुन और प्याज को बिल्कुल बारीक बारीक काटना है, तभी जो है वो अच्छे से पक जाएँगे गर्म तेल में। अगर आप उससे मोटा मोटा काटेंगे तो वो बिल्कुल भी नहीं पकेंगे और खाने में अच्छे नहीं लगेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैं अच्छे से सॉफ्ट हाथों से इसे मिला रही हूँ। आपको जल्दबाजी नहीं करनी, धीरे धीरे मिलाना है और ये अच्छे से मिल जाएगा और फिर एंजॉय करना ये बहुत ही टेस्टी Viral Korean Maggi. तो चलिए अब दूसरी तरफ बनाते हैं हम बॉटल वाली cold coffee, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है। तो इसके लिए हमें चाहिए खाली बॉटल, उसमें हम डालेंगे coffee powder और साथ में डाल देंगे चीनी और साथ ही में डाल देंगे गर्म किया हुआ पानी। यहाँ पे मैंने कॉफ़ी, चीनी और पानी की क्वांटिटी सेम रखी है, तो आपने भी बिल्कुल ऐसा ही करना है, तीनों की क्वांटिटी सेम रखनी है, तभी जो है ये अच्छे से क्रीमी और फ्रॉथी सी बनेगी। तो अब बस इसका ढक्कन लगाना है और इसे अच्छे से शेक करना है, कम से कम पाँच से दस मिनट या फिर दस से पंद्रह मिनट आपको इसे अच्छे से हिलाना है, तभी जो है ये अच्छे से क्रीमी और फ्रॉथी सी बनेगी। तो बस लीजिए, हिलाते जाएंगे, इसे मिलाते जाएंगे। ये देखिए कितना अच्छा क्रीमी फॉर्म आया है। वैसे पर्सनली मुझे लगता है ना कि ब्लेंडर, कॉफ़ी मशीन और विस्कर से ज़्यादा अच्छी ना कॉफ़ी ऐसे बनती है बॉटल में। तो बस अब इसे सर्व करेंगे, ग्लास में डालेंगे हम ice cubes, ऊपर से डाल देंगे कॉफ़ी का ब्लेंड किया हुआ मिक्सचर और ऊपर से साथ ही में डाल देंगे दूध। इसे अच्छे से मिलाएंगे और पिएंगे ठंडी ठंडी हमारी cold coffee. अब मैगी और कॉफ़ी को साथ में पियो और साथ ही में देखो कोई मूवी और इसे एंजॉय करो।